नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, लेकर आ गए हैं कुछ ऐसी यूजफुल टिप्स जिनको अपना के आपके घर किचन के काम हो जाएँगे बहुत ज़्यादा आसान। अगर आपको आज के टिप्स पसंद आते हैं तो एक लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। ज़्यादा बातें ना करते हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। फ़र्स्ट टिप है रील को लेके, जब भी हम लोग एक साथ कई रील रख देते हैं तो इनके धागे आपस में इस तरीके से निकल के उलझ जाते हैं, या तो किसी किसी रील में धागा ही नहीं बहुत देर तक मिलता है, तो इससे हमारा जब भी रील में धागा डालते हैं तो बहुत ज़्यादा समय बर्बाद हो जाता है। तो आप क्या करिए, जब भी एक साथ कई रील रख रहे हो तो आप ले लीजिए पुरानी बेकार पड़ी हुई बिंदी। तो इस तरीके की कई बिंदी ऐसी होती है जो हम लोग नहीं यूज करते हैं। तो आपको करना क्या है, ले लेना है इस तरीके से किसी भी कलर की एक बिंदी। ध्यान रखना है धागे की कलर की बिंदी ना लीजिए, नहीं तो इसमें समझ में नहीं आएगा। और धागे को आपको बिंदी पे कुछ इस तरीके से लगा देना है। इसके बाद में आपको करना क्या है, इसको इस तरीके से मोड़ के और इसको आपको ऊपर की ओर बिंदी को लगा देना है। तो इससे होगा क्या, जब भी आपको धागा वगैरह निकालना होगा तो इस तरीके से आप झटपट धागा निकाल के सुई में डाल सकती हैं। और इससे एक फ़ायदा और होगा कि जो रील आपस में उलझ जाती हैं वो उलझेंगी भी नहीं। तो इस तरीके से आप जब भी रील वगैरह रखें तो आप इस टिप्स को ट्राई कर सकते हैं। इससे आपको जब भी रील में धागा डालना होगा तो आपको धागा आसानी से मिल जाएगा। अगली टिप है पैरदान को लेके। सर्दी का मौसम आ गया है, अगर पैरदान को हम लोग जल्दी जल्दी धुल के डाल देते हैं तो ये जल्दी से सूखते नहीं है। अगर पैरदान हल्का फुल्का गंदा है तो आप इस तरीके से साफ कर सकते हैं। आपको करना क्या है, ले लेना है खाने वाला सोडा और इस तरीके से पूरे में हल्का हल्का आपको छिड़क देना है। इसके बाद में आपको करना क्या है, इसमें अच्छे से लगा देना है, जगह नहीं छूटनी चाहिए। इसके बाद आप इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए, जिससे कि जो भी गंदगी वगैरह लगी होगी वो ऊपर की ओर निकल के आ जाएगी। इसके बाद आप डाल दीजिए थोड़ा सा ऊपर से टेलकम पाउडर। अगर आपके पास पाउडर एक्सपायर वगैरह पड़ा हो तो उसको भी डाल सकते हैं। और ले लेना आपको कपड़े धुलने वाला ब्रश, उससे आप इस तरीके से रब कर देना है। तो आप देखेंगे ब्रश में काफ़ी ज़्यादा गंदगी निकलती आएगी। इसके अलावा इसमें जो धूल वगैरह होगी वो भी अच्छे से निकल आएगी, क्योंकि जो सोडा होता है वो सफाई का बहुत अच्छे से काम करता है। और जो इसमें हमने पाउडर डाला है वो इसमें बिल्कुल भी बैड स्मेल वगैरह नहीं आने देगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं ब्रश में कितनी ज़्यादा गंदगी चिपक गई है। इसके बाद में आपको इसको कुछ इस तरीके से अच्छे से फटक देना है। तो आप देखेंगे पैरदान आपका बहुत ही अच्छे से साफ हो जाएगा।
इस तरीके से आप पैरदान को बिना धुले, बिना सुखाए बहुत ही आसान तरीके से साफ़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने अच्छे से साफ़ हो गया है। अगली टिप है बच्चों की शर्ट को लेके, जो कि ड्रेस वगैरह होती हैं, जैसे कि वाइट वाइट शर्ट हुई या इस तरीके की कोई भी कलर्ड शर्ट हुई, उनके जो कॉलर होते हैं बच्चे बहुत जल्दी से गंदा कर लेते हैं। तो आप क्या करिए, कॉलर को साफ़ करने के लिए ले लीजिए कोलगेट पेस्ट। तो सबसे पहले आपको कॉलर को अच्छे से इस तरीके से भिंगा लेना है, इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी हो उसको आप अच्छे से निकाल दीजिए और ले लेना आपको बेकार पड़ा हुआ ब्रश, उसमें आप पेस्ट थोड़ा सा इस तरीके से लगा लीजिए और जहाँ भी कॉलर वगैरह गंदा हो वहाँ पर आप इस ब्रश को इस तरीके से चलाते जाइए। कितना भी गंदा कॉलर होगा बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाएगा। तो इस तरीके से आप जैसे ही थोड़ी देर इस ब्रश को चलाएंगे तो जो भी कॉलर में गंदगी वगैरह लगी होगी बहुत ही आसान तरीके से निकल के आ जाएगी। तो इस तरीके से आपको चला देना है। इसके बाद में आपको करना क्या है, इसको पानी में धुल लेना है। अगर आप वॉशिंग मशीन में कपड़े धुलते हो तो उसमें डाल दीजिए, नहीं तो आप कॉलर को अच्छे से साफ़ कर लीजिए और शर्ट को सुखा के आप पहन सकते हैं। तो ऐसे आप झटपट तरीके से कॉलर को साफ़ कर सकते हैं। तो आप कोई भी शर्ट हो, चाहे कलर्ड हो या वाइट हो, कॉलर वगैरह अगर गंदे हो गए हैं तो आप इस टिप्स को ट्राई कर सकते हैं। कॉलर बहुत ही झटपट तरीके से साफ़ होने वाले हैं। अगली टिप है ब्रेड को लेके। ब्रेड लाने के बाद जब भी कुछ दिनों तक ये रखी रहती हैं तो होता है क्या है, ब्रेड सूखने लगती हैं, जो कि खाते समय ये ठीक नहीं लगती हैं। तो आप क्या करिए, जब भी ब्रेड सूखने लगे तो जब भी आप चाय वगैरह बना रहे हो तो उसके ऊपर इस तरीके से आपको जाली को रख देना है और रख देना है जो भी ब्रेड सूख गई है या मुरझा गई उनको इस तरीके से इसके ऊपर रख के इनको अलट पलट के दोनों साइड अच्छे से पका लेना है। अगर आप चाय ना बना रहे हो तो या दूध पका रहे हो या पानी वगैरह पका रहे हो तो उसके ऊपर भी आप जाली को रख के इस तरीके से ब्रेड को सॉफ्ट कर सकते हैं। आप देखेंगे ब्रेड आपकी एकदम ताज़ी जैसी हो जाएंगी और जो ब्रेड पहले सूखी हुई थी, कड़ी लग रही थी, वो ब्रेड एकदम से मुलायम हो जाएंगी। अगली टिप है यहाँ पर पेस्ट को लेके। जब भी पेस्ट इससे निकलना बंद हो जाता है तो हम लोग करते क्या है, इसको खाली समझ के फेंक देते हैं। तो आप ऐसा ना करें, आप क्या करिए, जब भी पेस्ट निकलना बंद हो जाए और इससे पेस्ट ना निकले तो आप ले लीजिए बेलन और इस तरीके से आपको अच्छे से चला देना है। जैसे ही आप चलाएंगे आप देखेंगे ऊपर की ओर काफ़ी ज़्यादा पेस्ट निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं जैसे मैंने बेलन को चलाया हुआ है इसमें काफ़ी पेस्ट आ गया है। तो इस तरीके से आप पेस्ट को बेकार होने से बचा सकते हैं। तो इसमें काफ़ी ज़्यादा पेस्ट नीचे की ओर रह जाता है, जब आप बेलन चलाएंगे तो पेस्ट बहुत ही अच्छे से ऊपर की ओर आ जाएगा। तो इससे आप बचत भी कर सकते हैं, साथ ही पेस्ट को बेकार होने से भी बचा सकते हैं। अगली टिप है झाड़ू को लेके। जब भी हम लोग झाड़ू वगैरह लाते हैं, जैसे इसको चलाना शुरू करते हैं तो होता है कि इसकी जो सीखें होती हैं ऊपर की ओर से निकलने लगती हैं, जिससे कि झाड़ू ढीला होने लगता है और झाड़ू जल्दी से टूट जाता है। तो जब भी आप झाड़ू ले आएँ तो आप क्या करिए, ले लीजिए इस तरीके की पॉलीथीन और इसमें आपको इस तरीके से अच्छे से फोल्ड कर देना है। इसको आपको तेज़ी से पकड़ के फोल्ड करना है, बिल्कुल भी ढीली पॉलीथीन नहीं रहनी चाहिए। इसके बाद में प्रेस को गर्म कर लेना है। प्रेस बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, बिल्कुल हल्का हल्का गर्म करके आपको इस तरीके से पॉलीथीन के ऊपर चला देना है। तो आप देखेंगे जो ये पॉलीथीन है बहुत ही अच्छे से इसमें सेट हो जाएगी। अगर प्रेस ज़्यादा गर्म हो गया है तो आप क्या करिए, ले लीजिए न्यूज़पेपर और उसके ऊपर रख के आप इस तरीके से प्रेस को चला दीजिए तो भी पॉलीथीन बहुत ही अच्छे से इसमें सेट हो जाएगी। इसके बाद में आप देखेंगे कि झाड़ू आपका जल्दी से नहीं टूटेगा, जो झाड़ू की सीखें वगैरह निकलने लगती थी वो बिल्कुल भी नहीं निकलेगी। तो इस तरीके से आप झाड़ू को लंबे समय तक चला सकते हैं। तो जब भी आप झाड़ू वगैरह लाएं तो आप इस टिप्स को ट्राई करेंगे तो आपका झाड़ू जल्दी जल्दी नहीं टूटेगा। जो भी इससे सीके वगैरह निकलने लगती हैं वो बिल्कुल भी नहीं निकलेंगी। अगली टिप है आपको ले लेना है इस तरीके से किसी भी बर्तन में नॉर्मल पानी और ले लेना है कोलगेट पेस्ट। इसमें आप थोड़ा सा पेस्ट डाल दीजिए। तो पेस्ट यहाँ पर आपको थोड़ा ज़्यादा मात्रा में लेना है और पानी में अच्छे से मिक्स कर देना है। इसके बाद में आपको करना क्या है, ले लेना है नींबू। तो सबसे पहले आप इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए इस तरीके से पानी में। और यहाँ मैंने लिया हुआ है आधा नींबू, इसके आपको रस को इसमें इस तरीके से निकाल देना है। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आप यहाँ पर विनेगर भी डाल सकते हैं। तो दोनों चीज़ों को हमने अच्छे से तैयार कर लिया है। तो इससे हम साफ़ करने वाले हैं जो इस तरीके से सफ़ेद कपड़े होते हैं बहुत ही गंदे हो जाते हैं, दाग धब्बे लग जाते हैं, साथ ही इनमें जो पीलापन वगैरह छा जाता है, आसानी से साफ़ नहीं होता है। तो उनको आपको इसमें इस तरीके से डुबो देना है और डुबोने के बाद में आप इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसको आधा से एक घंटे के लिए छोड़ देना है। इसके बाद में जो भी कपड़ों में गंदगी वगैरह लगी होगी बहुत ही आसानी से पानी में निकल के आ जाएगी। इसके बाद में आपको करना क्या है, हाथों से इस तरीके से कपड़ों को मसल के और साफ पानी में इस तरीके से धुल देना है। तो आप देखेंगे आपके जो वाइट कपड़े इसमें पड़े हुए थे बहुत ही अच्छे से चमकदार और सफ़ेद हो जाएंगे। इस तरीके से आप सफ़ेद कपड़ों को आसानी से चमका सकते हैं। साथ ही इसमें जो दाग धब्बे वगैरह लगे होंगे वो भी बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाएंगे। अगर आपको हमारे आज के टिप्स पसंद आए हों तो एक लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हों सब्सक्राइब कर लेना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना जिससे कि और भी लोग इन टिप्स का लाभ उठा सकें। मिलेंगे अगले वीडियो में ऐसे ही नए नए टिप्स एंड ट्रिक के साथ। तब तक के लिए बाय।